उस्तो होमी जहांगीर भाबा का जनम 30 अक्तूबर 1909 मुंबई में हुआ वो वर्ल्ड के सबसे सक्षम फिजिसिस्ट में से एक थे और उन्होंने नुकलियर और अटॉमिक एनरजी पर काम किया उनको इंडिया के नुकलियर एनरजी प्रोग्राम का प्रिंसिपल आर्किटेक्ट कहा जाता है 1939 में भाबा अपनी रिसर्च कैम्परिज उनिवर्सिटी में कर रहे थे एक छोटी से पीरेट के लिए इंडिया आये पर वर्ल्ड वार टू होने के कारण वापस नहीं जा पाए और उन्होंने आये सी बैंगलॉर एज रीटर जोइन किया उन्होंने इंडिया में न्यूकलियर एनरजी का महत्व को समझा और उस पर बहुत ही जरूरी काम किया उन्होंने TIFR की मदद से इंडिया के न्यूकलियर प्रोग्राम को बूस्ट किया और एक की रोल निभाया उन्हें government ने atomic energy commission का chairman भी बनाया उनकी mysterious plane दुरगटना में मौत के बाद physics community में उन्हें सम्मानित करने के लिए electron positron scattering को भाबा scattering का नाम दिया गया और उनके नाम पर भाबा atomic research center का भी नाम रखा गया homie jhangir baba ने nation के लिए nuclear energy के field में बहुत ही important काम किया इसलिए उन्हें father of nuclear program in India भी कहा जाता है